सर, बदलाव यही है कि अब चीज़ें बदल रही हैं। हम लोगों ने बहुत दिनों तक बॉलीवुड बाइकाट ट्रेंड चलाया, लेकिन एकाएक ये गदर टू Twitter पे ट्रेंड कर रहा है, छा गया तीन दिन चार दिन के अंदर में, और पूरे सोशल MEDIA पर सन्नी देओल के जिक्र हो रहा है। जिस बॉलीवुड पर खानबुड का कब्जा था, एकाएक सन्नी देओल ने ये क्या कर दिया है?
ना मनीष जी, सनी देओल ने क्या किया, गदर क्या तो वो गदर तो बॉक्स ऑफिस पे गदर मचाई रही है, मैंने उस दिन बताया ही था। और दर्शक ये जानना कि जो कहते हैं ना क्या बदला है मोदी के आने के बाद, बदला क्या है कि मनीष जी मैंने सबसे पहले खबर ढूंढी कि भोपाल में क्या स्थिति है, क्यों ढूंढी अभी बताऊंगा। तो भोपाल में मैं खबर आज ही पढ़ रहा था कि भोपाल में गदर, गदर के टिकट के लिए आपस में तलवारें चल गई, पथराव हो गया, वहां पे पुलिस बुलानी पड़ी। इस कदर सुपरहिट वो पिक्चर हो रही है और धूमधाम से भोपाल में चल रही है। और मैं भोपाल का जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि यही गदर जब 2001 में गदर पार्ट वन आई थी तो पूरे देश में सबसे ज्यादा खतरनाक दंगा भोपाल में हुआ था इस गदर पिक्चर के खिलाफ। पिक्चर को उतारना पड़ा था और उसमें कई लोगों की जानें चली गई थी मनीष जी उस दंगे में। और उस दंगे का मास्टरमाइंड कौन था जरा दर्शक ये जान लें। मैं इसलिए भोपाल का जिक्र कर रहा हूं। और मोदी के आने से क्या बदला ये भी बता दूं कि उस दंगे का मास्टरमाइंड यूथ कांग्रेस का अध्यक्ष आरिफ मसूद था, मेरे ख्याल से आरिफ मसूद ही उसका नाम है, मैं अगर थोड़ा सा भूल नहीं रहा हूं तो। और वही आदमी आ, वो तब यूथ कांग्रेस का अध्यक्ष था, उसी ने गदर की जब पहली गदर आई थी गदर वन, तब उसने भोपाल की सड़कों पर दंगा किया था, लोगों की मौतें हुई थी, घायल हुए थे लोग, वो बाद में गिरफ्तार भी हुआ था। और उसने कहा था कि मैं किसी कीमत पर नहीं चल रहा। गदर में क्या था, पाकिस्तान के खिलाफ था, उसके खिलाफ क्या था, उसके खिलाफ कुछ भी नहीं था, केवल पाकिस्तान प्रेम में वो तब पागल हो गया था कि उसने भोपाल में हिंसा का नंगा नाच कर दिया था। वो आज की तारीख में कांग्रेस का विधायक है, लेकिन उसकी औकात नहीं कि गदर टू के खिलाफ वो बोल सके। उसकी ये ये फर्क आया है नरेंद्र मोदी के सत्ता में आने के बाद। वो आज भी कांग्रेस ने उसको अपनी खोपड़ी पे बैठा के रखा, कांग्रेस ने उसको आज विधायक है वो मुस्लिम बाहुल क्षेत्र से, वो भोपाल में एक ऐसा क्षेत्र है जहां सत्तर अस्सी परसेंट मुसलमान रहते हैं, वहां से वो अपने पाकिस्तान प्रेम की वजह से बड़ा लोकप्रिय। और मैंने कहा था कि पाकिस्तान के समर्थन में और हिंदुस्तान के विरोध में उसने गदर वन के खिलाफ दंगा कर दिया था, नामजद था, फरार रहा, और वो आदमी आज विधायक है, लेकिन उसकी औकात नहीं है कि वो बहके, क्योंकि अब अब शिवराज सिंह चौहान भी बुलडोजर चलवाने लगे हैं। तो ये फर्क है, ये ये बदला है मौसम गदर से, आप ये समझिए। बाकी गदर तो गदर मचा रही है, आज आज रात तक मेरे ख्याल से वो 300 करोड़ का आंकड़ा पार कर जाएगी और वो रिकॉर्ड बनाने जा रही है। एक मैं पढ़ रहा था मनीष जी कि 15 अगस्त के दिन आज तक किसी भी पिक्चर ने इतनी कमाई नहीं की जितनी गदर ने की है। तो ये एक वो हाथों हाथ लोगों ने लिया है। तो जो लोग कहते हैं कि लोग देशभक्ति देखना पसंद नहीं करते, तो आज ये ये बता रही है गदर की सफलता मनीष जी ये बता रही है कि पाकिस्तान को जो ये दिल्ली बैठ के बताते हैं ना अमन की आशा, पाकिस्तानी लोग बड़े अच्छे हैं, गदर है क्या पूरी पूरी एंटी पाकिस्तान की मनीष जी स्टोरी है, वो पूरी एंटी पाकिस्तान की, और जितना गरियाया जा सकता है उसको गरियाया गया है। तो हिंदुस्तान की जनता पाकिस्तान से कितना प्रेम करती है, ये गदर की सफलता बता रही है। जो ये उल्टा पहाड़ा उल्टी गिनती हम लोगों को सिखाते हैं दिल्ली में बैठ के दलाल कि नहीं भारत तो पाकिस्तान में बड़ा प्रेम है और जनता तो बहुत चाहती है। तो जनता क्या चाहती है, इन दिल्ली ये गदर की सफलता दिल्ली के उन दलालों के मुंह पर भी काली पोत रही है जो अमन की आशा के नाम से एक क्या कहूँ मनी लॉन्ड्रिंग के खेल में जाके पाकिस्तान के होटलों में और शराब खानों में अय्याशी करते थे और किस तरह से लड़कियां इनको सप्लाई की जाती थी आईएसआई के द्वारा। ये आर एन सिंह ने एक दिन खुलकर कह दिया था न्यूज चैनल पे, और उसके चेहरे पे हवाइयां उड़ने लगी थी जो वही अमन की आशा में लाहौर में जाके किसी सेमिनार में था, आर एन सिंह को लोगों ने देखा होगा, उन्होंने कहा था मुझको मत बताओ, मैं रहा हूं ऐसी सेमिनारों में, तो वो राह में रहे हैं और कहा मैंने देखा कि कैसे शराब और शबाब कैसे परोसा जाता है। तो ये सब वो दलाल थे, अय्यास औरतखोर, जो हम लोगों को सांप्रदायिक सेकुलरिज्म के नाम पे पाठ पढ़ाया करते थे कि नहीं नहीं दोनों देशों में बड़ा प्रेम है, जाते थे अय्याशी करते, इनको खूब गले तक शराब पिलाई जाती थी और मन भर अय्याशी कराई जाती थी और उसमें आके ये देश बेचते थे दिल्ली में बैठ के।
बिल्कुल, और इसीलिए हम कहते हैं कि रातों रात चीजें नहीं बदलेगी, लेकिन किस तरह से बदल रही है वो हम और आप देख रहे हैं।